जाहिन प्यारे दोस्तो, प्यारे दोस्तो, महासुतोस, दोस्तो आज मैं बीडो लेकर आए हूँ, RRB Junior Engineer 22 माई से आपको पता है, 2 जून तक पेपर हुए हैं, तो सारे जितने कोर्षन पूछे गया हैं, तो मैं उसको डिटेल में लेकर आया हूँ, प्लस आंसर भी दूंगा, और साथ मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि RRB, NTPC और GroupD के लिए ये topic काफी important है क्योंकि काफी chances है कि एक question repeat करेंगे और दूसरी बात है कि आपको एक idea लगेगा कि RRB, CBT1 में पूछ क्या रहा है ठीक है, NTPC में अगर आपने paper नहीं दिया junior engineer का तो आपके लिए काफी helpful हो सकती है वीडियो ठीक है, मैं हिंदी में भी समझाओंगा, इंगलीस में भी समझाओंगा तो पहला question देखते है, how many लोगसभा लोगसभा से काफी important topic है, लोगसभा से आप काफी question कवर करके जाना आने वाले एक्जाम में भी इससे पूछेगा, तो यह 13 होते हैं, ठीक है नेस्ट एकते हैं, which is Indian easternmost state, यह अपका उनाचल पर देश परता है ठीक है, नेस्ट एकते हैं, what is the capital of Sweden, दोस्तो capital और currency काफी important है और यह कहां का पूछता है, दोस्तो, 7 से 8 महीना हमारे प्रधानमंती कहां विजिट हुए और दूसरे प्रधानमंती प्रेजिजन्ट दूसरे देश के हमारे देश में अगर वो विजिट करते हैं, साथ में होता क्या है कि जितने भी प्रोशी देश हैं, जितने भी नेवर हूट कंट्रीज हैं, तो उनके भी पूछता है, ठीक है तो capital of Sweden, जो है, Stockholm है, what is the capital of Denmark, तो Copenhagen है और Nest Highs में, who is the longest serving Indian president तो आपको पता है, यह कौन है, यह राजन प्रसाद है, Nest Highs में देखते है विच नेशनल पार्क is called the floating national park, दोस्तों floating national park को एक और नाम भी कहते है, वो है कैविल लम्जाव नेशनल पार्क और यह मनिपूर में है, ठीक है तो यह होता है, साउच सेंटर रेलवे जोन, दोस्तों मैं बीडियो को पहले एक चीज आपको और बता दूँ कि आठ तारिक से मैं regular class video बनाने वाल हूँ study के जो काफी important NTPC के लिए लास्ट टाइम में आपको important video होंगे, ठीक है और दोस्तों मैं यह भी बता रहा हूँ कि मैंने analysis बताया था कि Railway Junior Engineer के पहले analysis बताया था कि यह topics आएंगा आप देख सकते 80% वहीं से आया है इन topics से ही आया है, आप मेरे पुराने वीड़ देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों तो अब देखते है, next है, who won the best actor awards in Oscar यह है, Rami Malik Oscar से काफी important परता है, Oscar हो गया, National Awards हो गया, IFA Award हो गया ठीक है, इन awards से काफी important question बनते है, ठीक है तो इस CEO of ICC Bank, CEO से भी काफी question पुछा तो CEO एक topic आप कर लीजेगा, Sandeep Baxi ठीक है, the equator is located on which latitude to zero degree में locate करता है, कहां लोकेट करता है, zero degree में which state has been ranked highest in ease of doing business, ठीक है, ease of doing business में सबसे highest कौन से state है, तो यह आन प्रदेश है, ठीक है दोस्तों, next state है what is the currency of Bangladesh, देखे, currency और capital से काफी important बनता है, तो आपका लीजेगा, इसे टका, आप देखे, परोसी देश है which team won the IPL 2019, मुंबई ने जीती है, किसको हरा के जीती है, चिन्नाई को जीती है, ठीक है देखे, ICC के chairman of, chairman of CIC है, तो यह है सुधीव भारगवा, next औरीशी, औरीशी, दान्स आपको simple है, बहुत आसान कुछ सेन है, ठीक है देखे, जो परोसी देश हैं लगभग, और जो बिजिट की है, तो उनके president भी पूछ सकता है, तो यह भी आपके लिए जवरी है तो हसान रहानी है, ठीक है, next देखते है, most electronegativity elements, देखे, दोस्तों, पूरे periodic table में most electronegativity होता है, जो वो होता है, फ्लोरीन आपको पता है, फ्लोरीन जो होता है, वो हैलोजन group में आता है, group 17 में आता है, ठीक है, फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, आपको अगर याद आ रहा हो, ठीक है, यह आपके period 2 में आते है, ठीक है, तो इसका कहा है, फ्लोरीन जो है, most electronegativity है, ठीक है, एक प्रियोडिट टेबल दोस्तों बहुत जादे इंपॉर्टेंट है अगर आपको एंटी पीसी निकालने मैं कहते हो प्रियोडिट टेबल जरूर पहले करके जाएं ठीक है उससे तीन से जार कोशन जरूर आते हैं ठीक है नेशने सिंबल ऑफ पॉस्पोरस पी होता है ऐसा कोश सल्फेड करें ड्राइए ही जो होता है वो होता है सूखा कि बरफ उसको क्या बोलते हैं सी ओटू तू एमिर्जनसी हॉर्मोन क्या होता है एडरेनलाइन है ठीक है लाइज देखते हैं इस स्मॉलेस्ट बोन इन हीमन बॉड़ी होता है कफी इंपॉर्टेंट कुछन है दोस दोस्तों आपका pH scale होता है pH होता है जिसमें न्यूट्रल होता है यह basic होता है और यह acidic इसको अमल भी वोलते हैं तो यह 7 होता है जीरो से 7 यह होता है और 7 से 14 यह होता है तो इसमें कोई question क्या पूछा है कि जो आपका तूथपेस्ट है तो वो basic में आता है मतलब कहीं ने कहीं आता होगा ठीक है नेश्ट देखे विटामिन देखे रासायनिक नेम काफी पहले गिरा तो आपको पता है कि इसमें डेफिसेंशी दोस्तों एक सीज मता दू जैसे मैंने आपको प्रियोडिक टेवल बोला है तो आप बिटामिन ठीक है बिटामिन मिन्डलस से काफी IMPORTANT है डेफिसेंसी एक कर लिजेगा एक common नेम कर लिजेगा इसका रासइनिक नाम क्या होता है और साथ में इस BITAMIN 1 की कमी से क्या-क्या डेफिसेंसी होता है तो यह सारे टॉपिक जरूर करके जाने एक बाद ठीक है इसको बोलते हैं इंसुलिन, इंसुलिन जो है वो सुगर लेवल को कंट्रोल करता है, ठीक है दोस्तों, नेश देखते हैं, वेर वर्दा, दोस्तों, एसीन गेम से काफी इंपोर्टेंट कोशन पूछा है, जरूर आपको एसीन गेम करके जाना है, आने वाले एक्जाम में कु स्पोर्ट चल रहा है, आने वाले एक्जाम में ICC कोशन पूछ सकता है, ठीक है, वो वन देखते हैं गेम से कप, दोस्तों, इस टाइप के कोशन ज्यादा पूछते हैं, डेविस कप हो गया है, ऑस्ट्रेलिया डेविस कप एक्चलोई टैनिस से बिलोंग करता है, अस्ट्र वेन और वेर वास दाए फर्स्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप हेल ठीक है तो फर्स्ट ताइम क्रिकेट वर्ल्ड कप कहा हुआ था यह हुथा इंगलेंड 1975 में ठीक है एक कोशन था इफ यू और गिवेन इस्पेरिकल लेंज और अबजेक्ट इस प्लेट इंफनाइट ठीक है तो आपको बोल रहा है कि इस पेरिकल लेंज में और ऑबजेक्ट के बीच में जो इस इमेज फॉर्म होती है वो फोकस होती है इसको ध्यान रखिएगा फो डिस्कवर्ड विटैमिन सी तो एलवर्ट ने किया था ठीक है मैंने आपको भी बताया था कि 0 से 7 होता है 6.9 तक एसी होता है और यहां से उपर होता है बेसिक होता है तो आप देखते है चार पांच जो है आपका आम लाता है विच अमांग दफालीं एसीड इस डिस्पोंसिबल वर डाइजेशन इन ह्यूमन बॉडी यह गैस्ट्रिक एसीड होता है गैस्ट्रिक एसीड जो होता है वो डाइजेशन ऑफ हीमन बॉडी में प्रिफर करते हैं अवस्ट सोल्डर apra काभई रहring सकते हो टिक है अ को पर जिंग प्राष को आप चित चुछ सम्ट के तो एक है वड़ी है हो गया है अमने देखते हैं कि हुआ दा फर्स्ट इनियन चेस ग्रेंड मास्टर यह बहुत आसान है विस्वनात अनन्ड ठीक है दिमने लेक इस लोकेटेड तो इस्ट शिंगंभम ठीक है शिंगंभम में लोकेटेड है जहां की जारकन में पड़ता है फर्स्ट ओलम्पिक दोस्तों इस ताइप के कोशन बहुत पूछे जाते हैं ध्यान रखिएगा फर्स्ट क्रिकेट डेट पूछता है और हेल्ड कहां हुआ ठीक है फर्स्ट ओलम्पिक कहां हुआ फर्स्ट एसियन गेम कहां हुआ जिदने भी इंपोर्डें इंपोर्डें फर्स्ट कॉमन वेल्थ गेम क इस टाइप के कोशन और साथ में first FIFA ओवर्ड फस्ट फीफा ओवर्ड का हुआ ये चार से पांच कोशन जरूर करके जाएगा सायद आपके कोशन मिल जाएं ठीक अगर अच्छी तैारी करना चाहते हैं जरूर करके जाएगा अब next कोशन देखते हैं, who is the first woman of UN General Assembly, इस टाइप एक कोशन बहुत पूछे जाते हैं, first woman to get Nobel Prize, first woman to get भारत रत्न, ठीक है, तो इस टाइप एक कोशन काफी पूछे जाते हैं, जरूर करके जाएगा, battle of Khanuwa, जो है 1527 में, युद्ध लड़ा गया था, ठीक है, भारत नाट्यम जो है वो टमिल नाडू में है, भारत नाट्यम जो है दोस्तो, वो टमिल नाडू में है, ठीक है, और मैं बता रहा हूँ, और जो कोशन पूछे थे रेलवे में, और युद्ध बता दे रहा हूँ, एक कत्थक पूछा था, कत्थक जो है UP में, या कभी-कभी North India पूछ लेता है, तो कन्फ्यूज मत हो गया, जो कत्थक कली होता है दोस्तो, वो आपका केला में डांस होता है, ठीक है, बैटल हो गया, अब भी-च्छीू, देखे, भी-च्छीू होता है, बनारस हिंदू यूनिवरस्टी, यह IAT भी है, तो यह आपका है उत्तरप्रदेश में, आपको पत या फीमेल हो, या भूमेन हो, कोई भी हो, सभी का अठारा साल होता है, बोट डालने का, एक कुशन द वर्ल्ड फेमस अजन्ता केप, अजन्ता केप काफी इंपोर्टेंट है, यह पाए जाता है, और अंगाबाद महराष्ट में, और अंगाबाद महराष्ट में, ठीक है, नेस देखते हैं, पोस्ट अफ गवर्नर जैन्रल वाज क्रिएटर वाई भी चैक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773, तो आर्टिकल हो गया, एक्ट हो गया, एमेंडमेंट हो गया, यह काफी टॉपिक इंपोर्टेंट बनते हैं आपके एक्जाम्स में, वाज रिसेंट केंदरी मंत्री हो गया, इस टाइम केंदरी मंत्री से काफी को सनाएंगे, ध्यान रखिएगा, कि आपके रेल्वे मिनिस्टर कौन है, तो इस टाइप को सन जरूर करके जाएगा, असाथ में सियो बहुत पूछता है, जैसे बैंक का सियो पूछ लिया, यह आपका नोकिया क प्रिजर्वेशन ऑफ लाइन्स, यह है, वर्ल्ड गिर वाइल्लाफ सेंचुरी, ठीक है, वो इस दा यंगेस्ट प्लेयर तो प्लेयर टी-20 मैच, यह है, मीट बहुत सार, ठीक है दोस्तों, ऐस देखते हैं, एनर्जी कंजर्वेशन डे कब मनाये जाता है, 14 दिसंबर को, एक कुछन है, who discovered malaria, यह रोनाल्ड, यह भी काफी important है, रोनाल्ड रोस है, ठीक है, what in the pH of wine, तो 3 से 4 है, दोस्तों, pH value से काफी important पूछे थे, mostly काफी सिफ्टों में, जैसे आपको water का 7 होता है, salt का 7 होता है, उसको NaCl भी बोलते हैं, ठीक है, blood का 7.4 होता है, तो यह आप द्या compound, दोस्तों, इस CHO bond जो है, वो क्या कहलाता है, इस टाइप का question भी काफी organic chemistry से पूछे हुए है, मैं आपको हलका से बता देता हूं, दोस्तों, CHO होता है, aldehyde होता है, इसको aldehyde बोलते हैं, इसको ketone बोलते हैं, अगर आप से पूछ ले, CO, CO पूछ ले, यह भी question पूछा रहा हूं, आप बल्कु नोट करके लिख लो, H-C-O-O-H, लिख लो अगर आपको नहीं पता, दोस्तों, अगर आप मेरे वीडियो पर विश्वास करके देख रहे हैं, तो मेरी बातों को ध्यान से सुनिए, और मैं आने वाले exam में बहुत ज्यादा important video लाने वाला हूं, जो आपको किसी भी कहीं भी नहीं मिलेगा, जो आपके agitives को सनाने वाले exam में, दोस्तों, ये formic acid होता है, ये acid acid होता है, ठीक है? इसका common name होता है formic acid, ध्यान से सुनिए अगर बात को, एक carbon होता है, तो formic acid होता है, दो carbon होते हैं, तो acid acid होता है, ठीक है? अब इसी की बात कर रहा है, दोस्तों देखिए, CH3COH, तो इसका नाम होता है, मिथनोइक acid होता है, लिख लो अगर आपको नहीं लिखना, मतलब अगर आपको नहीं पता है, मिथनोइक acid, और इसको बोलते है, इसको लिख लो आप, ठीक है? इसको आप लिख लो, नेस देखते हैं, दोस्तों, ये question अपीमोलज इसपेसिलाजेशन, आपको से आपको यादरको कि आइस से होता है, तीक है, treatment, विख लिख लो, इस प्रोवीन अटमोस्पियर, तो लिख लेते है, विख लो, इसको नहीं टेख लेते है, वो अमंग दोफॉलिंग दिख लेते हैं, तो नागर जुन है, टिक है, डैम हम से रिलेटर काफी इंपोर्टन टॉपिक बनते हैं फर्स्ट एबर दोना चार आवार्ड्स वर अवार्ड़े इस पर्सनल्टी फॉम बीच स्पोर्ट बॉक्सिंग रिचलिंग और अटलेट्स ठीक है गिरी बेडर काफी फेमस भूख थे और इसका पूशन पूशि़ लिए रांजी ट्रॉफी काफी बिधाव ट्रॉफी फ्रॉफी इरान सेको इसे में पूशนะคะ कि कोन पूशन पूशा है ठीक है तो यह क्रिकेट में होते हैं इस टाइप कोशन बहुत पूछेते हैं वी दाइज सीयो आफ नीती आईयोग देख लिए पूछ लिए अमिताप कांथ नीती आईयोग दोस्तों बहुत जादे इंपोर्टन्ट है महलका से आपको थोड़ा सा इंफर्मेशन दे देता हूँ नीती आईयोग के सीयोग जो है अभी मैंने बताए अमिताप कांथ इसके जो चेर्मेन होते हैं दोस्तों प्रिधान मंत्री होते हैं नरेद मोदी है और इसके वाइस चेर्मेन जो है वो राजीब कुमार है कौन है राजीब कुमार जो मैं नाम बोला हूँ दोस्तों इसको लिख लिया करो कॉपी में लिख लिया करो आपको काफी इंपोर्टन्ट होते हैं आने वाले एक्जाम में हैं्ड in हैंट एक्सर्साइज जो होता है एक्सर्साइज से कोशन बहुत पूच्शे जाते हैं एन्डन है क्या कहते हैं अपके है ठीक है इंडिया और चाहिना में है ठीक है तो दोस्तों यह एकुषन थे आगे यह मैंने अभी पार्ट वॉन बनाया है ठीक है वीरो थोड़ाल हो जाएगा दोस्तों पार टू अगर आपको पार्ट टू वीरो चाहिए तो आप मेरे को कमेट में कर सकते हैं और अगर आपने क्या कहते हैं आपको मेरे टेलिग्राम चैनल पे जुड़ना है जहां मैं PDF प्रोबाइट करूँगा 55,000 का गुरूप है केवल रेलवे के लिए मैंने बना रखा है और आने वाले जो NTPC exam में इंपोर्टेंट PDF में उहां डालता रहता हूँ ठीक है जैसे 100G के टॉप जी के 1000 टॉप जी के इस टाइप के कोशन में डालता रहता हूँ आप उससे जुड़ जाएए मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भेज़ दूँगा तब तक के लिए दोस्तो जैहिन जै भारत के ुट हैं